हेलो दोस्तों, मैं इमराना और वेलकम करती हूँ आपका अपने YouTube channel Meer home kitchen में। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हमारी किचन में बन रही है क्रिस्पी papdi, जिन्हें हम बहुत ही आसान तरीके से कुछ ही मिनटों में बनाकर तैयार करेंगे। और इनकी एक खास बात ये भी है कि हम इन्हें मैदा से नहीं आटे से बनाएंगे और आटे से बनने के बाद भी ना तो इनके टेस्ट में ही कमी आएगी और ना ही इनके क्रिस्पनेस में। तो अगर आप भी मैदा को अवॉइड करना चाहते हैं तो ये गेहूं के आटे से तो papdi बना ही सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। इन papdi को हम मूंग दाल के साथ बनाएंगे। तो यहाँ मैंने एक चौथाई कटोरी मूंग दाल ली है। यहाँ मैंने बिना छिलके वाली मूंग दाल ली है। मूंग दाल को हम अच्छे से धुल लेते हैं और उसके बाद हम इसमें पानी डाल के 20 मिनट के लिए रख देते हैं। मूंग दाल बहुत जल्दी से भीग जाती है। अब हम इस दाल को रख देते हैं साइड पर और चलिए अब हम इसके लिए आटा निकाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। ये सिंपली वही आटा है जिससे हम रोज़ रोटी बनाते हैं। तो आप गेहूं के आटे की जगह मैदा से भी ये papdi बना सकते हैं और आप आधा गेहूं का आटा और आधा मैदा भी यहाँ ले सकते हैं, लेकिन मैं इसे गेहूं के आटे से बना रही हूँ। तो चलिए अब हम इसमें आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे, हाथ से क्रश करके डालिएगा और दो से तीन चम्मच हम इसमें कसूरी मेथी डाल देते हैं। एक चम्मच नमक डाल देते हैं और इसके बाद हम इसमें मोयन के लिए पाँच से छः चम्मच तेल डाल देते हैं। तेल डालने के बाद अच्छे से एक बार इसे मिक्स कर लीजिए। अब तेल को हमें कैसे मिक्स करना है आप ये देख लीजिए। अब ऐसे ही हमें तेल को मिक्स नहीं करना, दोनों हाथों से आप इसे रब करते हुए मिक्स कीजिए ताकि हमारा आटा और तेल अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब आप इसे होल्ड करके देखिए, अगर हो रहा है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो आप इसमें एक से दो चम्मच तेल और डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं तीन चम्मच सूजी। इस सूजी को डालने से हमारी जो papdi है वो बहुत ही क्रिस्पी बनेंगी। तो चलिए अब हमने जो मूंग दाल भिगो कर रखी थी वो अच्छे से भीग चुकी है। अब ये दाल हम इस आटे में डाल देते हैं और चलिए अब हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका सख्त आटा लगाकर तैयार कर लेते हैं। यहाँ हमें आटे को थोड़ा सख्त रखना है। जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं उससे हमें थोड़ा ही सख्त रखना है, इतना भी नहीं रखना कि हम उसे बेल ही ना पाएँ। तो चलिए आटे को हम लगा लेते हैं। आपको पानी यहाँ थोड़ा-थोड़ा डालना है, एक साथ आपको सारा पानी ऐड नहीं करना। और ये देखिए हमारा आटा लगकर तैयार हो चुका है। और अब हम इसे ढक कर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। और ये देखिए 15 मिनट हमारे हो चुके हैं और आटा काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। आटे को रेस्ट पे रखने से आटे में काफ़ी सॉफ्टनेस आ जाती है। तो चलिए अब हम इसे तीन से चार इसकी लोइयां बना लेते हैं। और चलिए अब हम एक लोई उठाएंगे और इसे बेल लेते हैं। तो यहाँ हमें इसे एक तो बड़ा बेलना है और इसे एक थोड़ा सा मोटा बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना। अब हमने इसे एक बड़ी सी रोटी की तरह बेल लिया है। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ आपको ये तरीका जो मैं बता रही हूँ बहुत ही आसान है।
अब यहाँ आप एक या तो गिलास ले लीजिए या फिर एक कटोरी ले लीजिए, लेकिन आपको यहाँ थोड़ा छोटा ही साइज़ लेना है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लेना। और आप यहाँ इसी तरीके से जिस तरीके से हम पूरियाँ निकालते हैं ना, बस निकालते जाइए। और आपको ध्यान रखना है कि आपको इसे थोड़ा सा मोटा बेलना है, बेलते जाइए और इसमें से जो छोटी-छोटी सी पूड़ियाँ निकालते जाइए। बहुत आसान तरीका है, एक साथ में आप काफ़ी सारी जो Papdi हैं वो बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए हमने कितनी सारी पापड़ियाँ एक साथ बनाकर तैयार की हैं। 9 से 10 papdi एक साथ बनकर तैयार हो चुकी है। एक बैच हमारा समझ लो तैयार है। तो चलिए अब यहाँ हम एक पूड़ी उठाएंगे और इसे हम बेलन से थोड़ा सा बेलते जाएंगे, क्योंकि ये जो Papdi है हमें थोड़ी सी पतली रखनी है। और यहाँ हमने इन्हें थोड़ा सा मोटा बेला था और अब हम इन्हें थोड़ा पतला पतला बेलते जाएंगे। तो यहाँ हमारी Papdi इस तरीके से काफ़ी सारी बन जाती हैं और एक ही साइज की बन जाती हैं और एक साथ बनकर तैयार हो जाती हैं। तो चलिए हमारी जो Papdi हैं एक बैच की बनकर तैयार हो चुकी हैं। जब तक हमारा ये बैच फ्राई होगा तब तक हम दूसरी बैच के लिए Papdi बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हुआ ना कितना आसान तरीका। तो चलिए गैस पर हम कढ़ाई रख देते हैं, जिसमें मैंने पहले ही तेल डाल के रखा था और तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। एक बार आप तेल को गर्म कर लीजिए, उसके बाद आप गैस का फ्लेम लो कर दीजिए। इसी तरीके से ये Papdi बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होंगी। तो चलिए अब हम इसमें Papdi डाल देते हैं। तो यहाँ आपको जितनी एक साथ Papdi इस कढ़ाई में आ सके उतनी डाल दीजिए। और आप ये मत सोचिएगा कि ये पतली हैं तो चिपक जाएंगी या फिर पलटी नहीं जाएंगी, बहुत आसान है इन्हें बनाना। तो यहाँ मैंने सारी Papdi एक साथ डाल दी है और अब हम इन कलछी को थोड़ा सा इन्हें प्रेस करेंगे और बस इन्हें थोड़ा सा सिकने देंगे। जब ये थोड़ा सा सिक जाए तो इन्हें पलट देंगे, ना तो ये चिपकेंगे और ना ही ये टूटेंगे। तो बस आप इन्हें अलट पलट करके बढ़िया से फ्राई कर लीजिए। जब तक आपको फ्राई करना है जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए, जल्दी बिल्कुल नहीं करनी। बस जब तक ये अच्छे से फ्राई होंगी तब तक आपको दूसरा बैच बनाकर तैयार कर लेना है और इन्हें आपको थोड़ी-थोड़ी देर में पलटते रहना है। तो चलिए यहाँ आप देख सकते हैं हमारी जो Papdi है वो बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, क्रिस्पी और करारी भी हो चुकी हैं। तो चलिए अब हम इन्हें निकाल लेते हैं और इन्हें निकालने के बाद जो सेकंड बैच है उसे भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। बस इन्हें फ्राई करते समय आपको गैस का फ्लेम का ध्यान रखना है, तो आपकी जो Papdi है वो बहुत ही क्रिस्पी और करारी बनकर तैयार होंगी। जब आप Papdi डालेंगे तो तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए और जब आप Papdi डाल देंगे तो उसके बाद आपको गैस का फ्लेम एकदम से स्लो कर देना है। जब हम इसमें एक साथ बहुत सारी पापड़ियाँ डाल देते हैं तो जो तेल का टेम्परेचर होता है वो खुद ही डाउन हो जाता है। तो चलिए हम इसी तरीके से इन्हें अच्छे से फ्राई करेंगे और सारी पापड़ियाँ बनाकर इसी तरीके से तैयार करेंगे। और ये लीजिए हमारा जो सेकंड बैच है वो भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। ये Papdi बहुत ही पतली होती हैं तो बहुत जल्दी से फ्राई हो जाती हैं। तो चलिए आप जब इन्हें निकालेंगे तो आप इन्हें थोड़ा सा तिरछा कर लीजिए ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल इसमें आ जाए वो निकल जाए।
और ये देखिए हमारी papdi बनकर तैयार हो चुकी हैं। आप इन्हें एक से डेढ़ महीने तक स्टोर कर सकते हैं और चाय के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। तो एक बार आप भी बनाइए, आपको भी बहुत पसंद आएगी। और आपने ये तो देख ही लिया है कि इन्हें बनाना कितना आसान है। तो एक बार मैं आपको तोड़ कर दिखा देती हूँ। इसका आप क्रिस्पनेस भी देख सकते हैं, कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आई होप आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को like, share and subscribe. Thanks for watching. फिर मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.